नमस्कार, मैं हूं रेखा पाल और आप देख रहे हैं Vibrant Live News. दक्षिण kashmir के शोपियां में सुरक्षा बलों और आतंकियों के साथ मुठभेड़ में हमारे दो जवान शहीद हो गए हैं। वहीं मुठभेड़ में एक आतंकी भी मारा गया है। इलाके में सुरक्षा बलों द्वारा सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक अधिकारी ने बताया कि शोपियां में जैनापुरा इलाके के चेर मार्ग में आतंकवादियों की मौजूदगी की खुफिया सूचना मिली थी, जिसके बाद सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी की और वहां तलाशी अभियान चलाया गया। जब सुरक्षा बल इलाके में तलाशी अभियान चला रहे थे, तभी वहां छिपे आतंकवादियों ने उन पर गोलियां चला दी। सुरक्षा बलों ने भी जवाबी कार्रवाई की, जिसके बाद मुठभेड़ में एक आतंकवादी मारा गया। इस मुठभेड़ के दौरान सिपाही संतोष यादव की गोली लगने से शहादत हो गई। वहीं सिपाही चवन रोणी तानाजी की भी इसी ऑपरेशन में गोली लगने की वजह से वो शहीद हो गए। शहीद हुए दोनों ही जवान वन आर आर से हैं। आपको बता दें कि जनवरी में jammu kashmir में सुरक्षा बलों ने दो अलग-अलग मुठभेड़ों में जैश ए मोहम्मद और लश्कर ए तैयबा के पांच आतंकियों को मार गिराया था। पुलिस के मुताबिक मारे गए आतंकियों में जैश का कमांडर भी शामिल था। मुठभेड़ पुलवामा और बडगाम जिलों में आतंकवाद विरोधी अभियान के दौरान हुई थी। दक्षिण kashmir को काफी संवेदनशील इलाका माना जाता है। अक्सर यहां पर सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ के मामले सामने आते रहते हैं। फिलहाल खबरों में इतना ही। देश विदेश से जुड़ी तमाम खबरें देखने के लिए देखते रहिए Vibrant Live News, निर्भय सत्य, जनता की आवाज।